hello friends, कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बढ़िया होंगे। मैं हूं KAUSHU, COOK WITH KAUSHU में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गुड़ की मिठाई या फिर गुड़ का मिल्क केक बोल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होती है। अगर आपने एक बार इसको बना लिया तो यकीन मानिए आप इसको बार-बार बनाएंगे। जो शुगर से मिठाई बनते हैं उससे भी कहीं ज़्यादा ही मिठाई टेस्टी बनती है और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, चलते हैं बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने लिया है गुड़ और गुड़ को मैंने चाकू से बारीक बारीक काट लिया था। आप कूट सकते हैं या काट सकते हैं, लेकिन बारीक करके गुड़ को ले। तो यहाँ हमने बिल्कुल धीमे गैस करके पैन को चढ़ा दिया है और गुड़ डालकर हम अच्छे से इसको पिघला लेंगे। तो हमें तेज़ बिल्कुल भी नहीं करना, ना ही पानी डालना है। बिना पानी डाले इसको अच्छे से पिघला लेना है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने गुड़ अच्छे से पिघला लिया है। अब इसके अंदर हम डाल लेंगे coconut powder, नारियल का बुरादा बोल सकते हैं आप इसको। तो एक कटोरी मैंने नारियल का बुरादा डाला है। तो फ्रेंड्स, आप जितना नारियल ले उतना ही आप गुड़ की मात्रा ले, तभी बहुत ही टेस्टी बनता है। मैंने थोड़ा सा गुड़ कम डाला है क्योंकि मीठा कम पसंद है, लेकिन अगर हम बराबर मात्रा लेते तो बहुत ही अच्छी मिठाई बनकर तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने आधी कटोरी milk powder ki लिया है। अगर आपके पास milk powder नहीं है तो आप मलाई को पहले अच्छे से पिघला लें, उसके बाद आप इसमें गुड़ डाल लें, तो भी हमारी मिठाई बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो यहाँ इस तरह से हमने अच्छे से गुड़ के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ सभी चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच घी। तो घी से जो मिठाई बनाएंगे इसमें शाइनिंग आती है। तो यहाँ घी को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। इसके बाद हम डालेंगे इसमें दूध। तो यहाँ मैंने रूम टेम्परेचर का दूध लिया है, आधी कटोरी दूध लिया है। जितना नारियल लिया था उसका आधा हम इसमें दूध लेंगे और दूध डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। इसके बाद हम दो से तीन मिनट तक इसको बिल्कुल धीमे गैस करके लगातार चलाते अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से इसको पका लेंगे। तो जो गुड़ डाला है और जो नारियल का बुरादा डाला है वो बहुत ही अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाता है और बिल्कुल ही नहीं पता लगेगा। जब आप ये मिठाई खाएंगे तो बिल्कुल ही आपको महसूस नहीं होगा कि इसमें नारियल का बुरादा डाला है। इतनी टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होती है जो। और इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लिया है। पैन को इसने छोड़ दिया है। अभी ठंडा होने के बाद इसको हम किसी डब्बे या बर्तन में सेट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ ये डब्बा लिया है, साथ में जो प्लेन पेपर आता है प्लेन पेपर पे अच्छे से घी लगा लिया और अब इसको डाल के हम ऊपर से प्लेन करके इसको रख देंगे फ्रिज में। तो आधा घंटा के बाद या एक घंटा के बाद आप चेक कर ले, रख, रखा रहने दे। तो एक घंटे बाद मैंने इसको निकाला। एक घंटे के बाद देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी हमारी मिठाई बनकर तैयार है। तो यहाँ जो इसका पेपर है उसको हम निकाल लेते हैं। इसके बाद इसकी हम कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस मिठाई को आप मेरे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आने वाली, बहुत ही पसंद आएगी। इसमें बिल्कुल ही नहीं महसूस होता हमने क्या क्या डाला, इतनी टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होती है।
और आप इस मिठाई को व्रत में भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी और बिना मैदा, बिना सूजी, बिना बेसन के मिठाई बनाकर तैयार करी है या फिर मेहमान आने पर भी आप झटपट बनाकर दे सकते हैं। सभी को ये मिठाई बहुत ही पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी मिठाई थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट मिठाई बनाकर तैयार करी है। और फ्रेंड्स, अभी निकाल लेते हैं प्लेट में। तो रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताएं। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।